और अंगाबाद जिले के देब थाना छेतर के अदरी बिघा गाउं में धारा 144 लगाने के बावजूद दबंगों ने इट भट्टा चला रहे थे तभी जमीन के मालकिन रजनी देवी ने इसका बिरोध किया और कहा कि इस जमीन पर धारा 144 लगा हुआ है आप काम बंद करवा दीजिए यहाँ बात इटा भट्टे के मालिक अरुन सिंग और आनन सिंग को नागावार गुजरी और उन दोनों ने मिलकर बुजर्ग महिला को पहले धकेल दिया फिर महिला जब जमीन से उठी तो दोनों दबंगों ने महिला के गले से सूनी की चैन निकाल ली और बाल पकड़ कर पिटाएकर डाली और जोर से दिवाल की तरफ धकेल दिया जिससे महिला का सर फट गया है महिला का इलाद सदरस्पताल में क्या गया महिला ने देब थाने में आवेदन दे कर दो लोगों के खिलाफ प्राथमी की दर्च कराई है इसके बावजूद पुलिस ने ना तो दोनों को गिरफतार किया है और ना ही धारा 144 लगे होने के बाद भी काम को बंद करवाया अरून से नौा वान झाण दोनों काम सुरू कल यह हम गेली है माना करें कि एए बाबुचाव पुवालिस लगाल हो तो खाहे बहार ठक अनाद और आरुन शिन रगर्ण धर के झाख वल फिन ऊठके जब खाड़ हो ली और गाडा में चैन हरसे घीच लेला फिन ऊठके खाड़ हो ली के हमर चैनमा दा चैनमा दा और तब तक फिन धर्धा धर के पड़क तले जोटला गेल माथा में हम हुआ से चल देली अवेही दूएगो लाइकान अवेगो देवर हाथ उहलन जाओ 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 लखे कि मुनसी से पैसा एक लाख देशा जा प्षिमन ठाना में एक राबेदन देली हम आखिर आइसं का होले केकर जमीन हाले का हम ने उपर टाँ आव उन्हा ना माने था काम करते जाई था माना करेंगे लिए हम नीजोरे मार पीट भीकाइलां चैन भीच एक लेलां प्राइब का नाम हुल रहो है और जेब मार फिट के लन है से यह अनन्द जादो है और यह अरून सिन हाथ दुनों पाटनर हाथ और तब आरून सिन का बोलन है के रहे रहे कैसे केस लड़े लहाई चल चल चार गो जौपडी में आग लगा और सारा लेवर के बुंसी के लाद जूट संच करके और हर्जन एक हमने पर केस कहले है कि हमको पर जूटा आरोप भाठा का मामला है जमीनी विवाद है इन लोग क्या किये कि इस मामला को हम लोग पर उल्टा हर्जन केस हम लोग के उपर 12 ब्यक्ति पर कर दिये हैं जो अभी यहां पर हमारे थाना परभारी प स्वारा करवा दिया गया है कहां थे अब हम तो अरंगाबाद रहते हैं यहीं पढ़ाई भी करते हैं और ट्यूशन और कोचिंग भी चलाते हैं यहीं पर अरंगेबाद में अब क्या चाहते हैं पुलिस अधिकारी से पुलिस अधिकारी से हम यहीं चाहते हैं कि इस मामला क को अपने अस्तर से जाच करें और इसमें हम लोग को नियाय मिलना चाहिए क्या नाम हुआ मेरा नाम सुभास कुमार हुआ